जमु कश्मीर की दड़कन, दिलूं की दड़कन, नौजवानूं की उम्मीद, अपने कायर जिनाब महत्रम श्री राहूल गांदी जी से गुजारिश करूँगा, सब खड़े होके कै करूबода महत्री झारो से गोष बढता से गुजार, स्टीय हो जी जी से जी से गुजार। जिलुक झाल, स्टार, स्ट्व उनल, स्टीय जी से गुभारा है जी जी से एतidence प्यूज़न वहत्रा, स्टॉबyttार, aoंश्र्शै से गुभारा है खारगे जी खारगे जी वेनु गोपाल जी सोलांकी जी तारिक कर्रा जी गुलाम एहमद मीर जी विकार रसूल जी रमन बल्ला जी तारचन जी रंधावा जी कॉंग्रेस के हमारे सब लीडर्स और कार्यकर्ता आप सब का यहाँ बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार वैसे हम आपको कार्यकर्ता कहते हैं अगर आप फैमिली हो आप परिवार हो आप कार्यकर्ता नहीं हो अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग स्टेट्स में चुनाव हो रहे हैं जैसे हमें पता लगा कि चुनाव होने वाले हैं तो खारगे जी और मैं मिले और हमने तह किया दोनों ने तह किया कि हमें सबसे पहले यहां जमू और कश्मीर आना चाहिए क्यूंकि हम जमू और कश्मीर के लोगों को और strip के हर स्टेट के लोगों को मैसिज देना चाहते हैं कि हमारे लिए जम्मू और कश्मीर के लोगों का रेप्रेजेंटेशन उनका स्टेट हुड सबसे ज़रूरी चीज़ है हिंदुस्तान की हिस्ट्री में आजादी के बाद बहुत सारी बार यूनियन टेरिट्रीज को स्टेट में बदला गया है मगर एक ही उधारन है जब स्टेट हुड छीन कर यूनियन टेरिट्री बनाई गई है यह पहले बार हुआ है इससे पहले यह कभी नहीं हुआ था और हम यह मैसेज देना चाहते हैं कि जम्मू और कश्मीर के जो लोग है उनका रेप्रेजेंटेशन जरूरी है हमारे लिए जरूरी है और देश के लिए जरूरी है इसलिए इसलिए हम सब मिलकर यहां पहले आएं कि मैं आपको पर्सनल अपनी बात बताता हूं कि मैं लोग तंत्र की रक्षा करता हूं पूरे देश में करता हूं रेप्रेजेंटेशन की रक्षा करता हूं मगर मेरे लिए जो जमू और कश्मीर के लोगों के दिल में दर्द है दुख है डर है उसको मिटाना मेरा लक्ष है यह मेरे लिए यह मेरे पॉलिटिकल बात नहीं है यह और गहरी बात है जो आपको सहना पड़ता है जिस गर में आप जीते हो जो दुख आपको होता है इसको मैं खारगे जी पूरी कॉंग्रेस पार्टी हमेशा के लिए मिटाना चाहते हैं कल शाम को कि अब मैं आपको थोड़ी परसनल बात बताता हूँ ज्याद़ लंबा करते हैंं कोई कुछ कह देता है इरीटेशन हो जाती है होती है कभी कोई उल्टी सीरी बात गलत बात बोलगता है इरिटेशन हो जाती है कभी कोई एक्जाक्ट बात नहीं बोलता तो भी इरिटेशन हो जाती है होते नहीं होती है तो कल रात मैं खारगे जी के साथ डिनर खाने गए वहां पर उन्होंने पूरी मतलब वाजबान खिला दी अब खारगे जी की मुश्किल है वो उनको वो केरला गए थे उनका वहां पर ट्रीटमेंट हुआ अब खारगे जी नॉन वेजिटेरियन है मगर डॉक्टर ने उनको कह रखा है कि भहिया आपको पंदरा दिन वेजिटेरियन काना काना है तो कल वाजबान का मज़ा नहीं ले पाए वाजबान के बाद मैंने सोचा मैं जाके आइस्क्रीम घा लूँ तो मैं आइस्क्रीम पालर में गया वहाँ पे हम बैठे थे वहाँ पे बादची चल रही थी तो वहाँ पे जो आइस्क्रीम खा रहे थे उन्होंने मुझे बोला कि आपको जमू और कश्मीर के लोग अच्छे लगते हैं मुझ में अंदर एकदम इरिटेशन आई मैंने का नहीं मुझे जमू कश्मीर के लोग अच्छे नहीं लगते मैं जमू कश्मीर के लोगों से मोहबत करता हूँ ये अलग चीज़ है तो मेरा आपके साथ दूसरा रिष्टा है इस बात को मैं मतलब हर बार यहां आता हूँ ये मुझे और गहराई से समझ आती है ये बहुत पुराना रिष्टा है खून का रिष्टा है तो ये मैसेज में आपको देना चाहता था दो तीन और चीज़े कहूंगा अगर कॉंफिडेंस से निडर्ता के साथ किसी ने जम्मू कश्मीर में काम किया है तो वो कॉंग्रेस का कार्य करता है मैं जानता हूं आप लोगों को क्या सेहना पड़ता है मगर आप कॉंग्रेस पार्टी का जंडा कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा के लिए आप रोज लड़ते हो और जान देने के लिए आप त्यार रहते हो तो मैंने कर्रा साथ को कहा है खारगे जी ने भी कहा है कि गटबंदन होगा मगर कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करता की इज़्जत रिस्पेक्ट मेंटेन करके होगा सीथी जी बात है प्यार से होगा दोस्ती से होगा मगर हमारा जो कार्य करता है उसकी रिस्पेक्ट के साथ होगा हमारे जो लीडर्ज हैं उनकी रिस्पेक्ट के साथ होगा क्योंकि आपने अपनी पूरी जिंदगी कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा की रक्षा करने में कॉंग्रेस पार्टी की ठिंकिंग को आगे बढ़ाने में दी है और मैं जानता हूँ आपने कितना जोर कितना कश्ट उठाया है कितना वजन आपने अपने कंधों पर उठाया है देश की आलत आप जानते हों पूरे देश में बेरोजगारी है जमू कश्मीर में बेरोजगारी है जो ऑपर्चुनिटीज यहां के युवाओं को मिलनी चाहिए बाकी स्टेट्स के युवाओं को मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है मगर एक बात बदल गई है और यह आपने टीवी पे देखा होगा चुनाओं में नरेंद्र मोधी जी की confidence को इंडिया गटबंदन ने खतम कर दिया आपने देखा होगा आपने देखा होगा जो पहले नरेंद्र मोधी जी छाती फहला के आते थे यादे आपको यूँ आते दे अभी यूँ आते हैं और हराया किसने नहीं राहूल गांदी नहीं नहीं राहूल गांदी नहीं कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा ने इंडिया गटबंदन की विचारधारा ने मोहबत ने एकता ने रिस्पेक्ट में हमने हिंसा से कुछ नहीं किया गलत शब प्रयोग नहीं किये मगर नरेंद्र मोधी को साफ बता दिया कि आप जो अपने आपको सोचते हो वो नहीं हो उनकी कॉन्फिडंस को मैं आपको स्टेट से खुल के बता रहा हूं उनकी सेल्फ कॉन्फिडंस को उनकी साइकॉलोजी को हमने तोड दिया है यह आपको मैं मैसेज देना चाहता था आप कांग्रेस पार्टी के कारे करता हो बबर शेर हो और आप सिर्फ कारे करता नहीं हो यह पूरा का पूरा एक परिवार है जहां भी हमारी जरूरत हो जब भी आप चाहो चाहे कारगे जी हो मैं हूं कर्रा साब हो वेनुग उपाल जी हो जब भी आपको हमारी जरूरत पड़े बस आपको ओर्डर देना है हम हाजिर हो जाएंगे और जम्बू और कश्मीर के लोगों से युवाओं से मैं कहना चाहता हूं नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खूलनी है नफरत की काट नफरत से नहीं हो सकती है नफरत की काट महबबत से हो सकती है और मिलकर हम नफरत को महबबत से हराएंगे धन्यवाद नमस्कार